पाकुट जिला प्रशाशन के दुआरा कोविड नाइंटीन से बचाव के लिए एक साथ कई अभियान चलाए जा रहे हैं लोगों को जरुवत की सामान भी उपलब्द करा रहे हैं लेकिन इस दौर में राशन डीलर की मनमानी से लाबक परिशान है पाकुट जिले में कम राशन देने का मामला सामने आया है बता दें कि कोविड नाइंटीन संकट को देखते हुए राजसरकार ने जिले में गरीबों को दो मा का राशन एडवांस देने का आदेश प्राप्स किया है चिंगडंग पंचैत के आटो गोली गाओं की रिना स्वायम साहता समू के द्वारा चावल वितरन के दौरान चावल की कटोती को लेकर काटधारियों ने डीलर के समक्ष प्रदर्शन किया ग्रामीडों का कहना है कि डीलर की मनमानी के चलते ग्रामीड परिशान है काटधारी नफिदुल शेक ने बताया कि रिना स्वायम साहता समू से डीलर कई लाबुकों को 5-10 किलो राशन कम दे रहे हैं पांच उनिट वाले लाबुकों को 60 किलो की जगए 51 किलो जबकि 40 किलो वाले लाबुकों को मातर 32 किलो राशन मिलता है ग्रामीडों का कहना है कि डीलर की मर्मानी के चलते ग्रामीड परिशान है वहीं मासिबुल शेक ने आरूप लगाते हुए कहा कि हम लोग 4 सदसे हैं जिस हिसाब से 40 किलो मिलना चाहिए लेकिन 33 किलो दिया है काड़धारी मिलसारोल शेक ने कहा कि चीनी का वितरन एकदम से नहीं होता पर काड़धारी के काड़ में चावल लेते समय चीनी भी दल्च की जाती है इस दोरान मनिरोल शेक ने बगल में पड़े तराजू से अनाज को तौला तो उसने पाया कि जहां 60 किलो अनाज मिलना था वहीं 51 किलो अनाज प्राप्त हुआ वहीं काड़धारी केशो राजबंची ने कहा कि मुझे 10 किलो कर चावल देने का नियम है पर डीलर द्वारा जबदस्ती 9 किलो चावल दिया जा रहा है इस संबंद में जब रिना महिला सोयम सायता समू के अध्यक्ष हसीदा बीवी और फरंगिला बीवी वा सचेव रेशम बीवी से बात की गई तो उन्होंने कहा कि सरकारी चावल के बोरा के चलते लावकों के इससे सेख काट रही है वहीं वीडियो में साफ दिख रहा है कि एक ब्रिद आदमी इस चीज का विरूत कर रहे हैं पर डीला द्वारा उसको जबरदस्त कम चावल थमाय जा रहा है किलो चावल देने का नियम है अब लोग कितना किलो दे रही है तो हम लोग जोड करका हम बोर रहा है कि हम लोग को दो अच्छा करका हम लोग मारते हैं इसे तो कितना करती हैं अभी कितना काते हैं माच चार सोगरी काते हैं एक आदमी का कितना काते हैं अब लोग माथा पेचे चार सोगर कर रहे हैं अच्छा अच्छा